पिछले वीडियो में हमने बात खत्म की थी कि तनावपूर्ण परिस्थिति असली हो या काल्पनिक में जो हमें पहले स्वाभाविक या ऑटोमेटिक विचार आते हैं, वो हमारी बचपन से विकसित हो रही धारणाओं के अनुसार पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकते हैं। और अगर हमारी ये स्वाभाविक सोच नकारात्मक होती है तो ये तनाव को बढ़ा देती है। मगर हम धीरे-धीरे अपने मस्तिष्क को ट्रेन कर सकते हैं कि इस स्वाभाविक नकारात्मक सोच के ऊपर जो विचार आए, हम उनको कंट्रोल कर अपने तनाव को कम कर लें। ये पहले ऑटोमेटिक विचार और फिर इनका अन्य विचारों से नियंत्रण, इस प्रक्रिया को समझने के लिए एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। अगली स्लाइड में 40 शब्दों की एक लिस्ट है। आपको शब्द जिस रंग में लिखा है उस पर ध्यान देना है, शब्द पर नहीं। जैसे अगर शब्द है रेड पर लिखा हरे रंग से है तो आपको ध्यान देना है कि रंग क्या है, हरा। देखिए कि आप 20 सेकंड में कितने शब्दों के रंगों पर ध्यान दे पाते हैं। आसान था? शायद आप 40 के 40 शब्दों को पढ़ गए होंगे। तो चलिए एक्सपेरिमेंट एक बार फिर दोहराते हैं। अगली स्लाइड में 40 शब्दों की एक और लिस्ट है। निर्देश वही है, आपको शब्द जिस रंग में लिखा है उस पर ध्यान देना है, शब्द पर नहीं। देखते हैं अब आप 20 सेकंड में कितने शब्दों के रंगों पर ध्यान दे पाते हैं। शायद इस बार आप सारे 40 शब्दों के रंगों पर ध्यान नहीं दे पाए होंगे। तो दोनों एक्सपेरिमेंट्स में फर्क क्या है? पहली लिस्ट में शब्द और रंग में मतभेद नहीं था। रेड शब्द रेड रंग में, येलो शब्द येलो रंग में, सभी शब्द अपने ही रंग में लिखे हुए थे। मगर दूसरी लिस्ट में शब्द और रंग में मतभेद था। शब्द था रेड मगर लिखा था किसी और रंग में। इस मतभेद को सुलझाने के लिए हर शब्द में आपको थोड़ा समय लग रहा था। आपका मस्तिष्क शब्द बोलने को आतुर था और आपको इस गलत उत्तर को दबाना पड़ रहा था। इसको आवेग नियंत्रण, इंपल्स कंट्रोल कहते हैं। कहना तो आप शब्द चाहते हैं, पर फिर निर्देशानुसार इस आतुरता को रोककर आप फिर रंग पर ध्यान देते हैं। इस मनोवैज्ञानिक एक्सपेरिमेंट को स्ट्रूप टेस्ट कहते हैं और यह दिमाग की स्वाभाविक सोच यानी automatic thinking और सुचिंतित सोच यानी डेलिबरेट थिंकिंग के फर्क को दर्शाता है। शब्द पढ़ना स्वाभाविक सोच का उदाहरण है और शब्द पढ़ने की इंपल्स को कंट्रोल करके रंग पर ध्यान देना सुचिंतित सोच दर्शाता है।
किसी भी परिस्थिति में आपको क्या पहले स्वाभाविक विचार आते हैं, ये आपकी परवरिश, शिक्षा, घर का वातावरण, संस्कृति, आपके जीवन के अनुभव, इन सभी बातों पर निर्भर करता है। और यह सब कारण आपकी स्वाभाविक सोच को पॉजिटिव या नेगेटिव बना देते हैं। कुछ लोगों की स्वाभाविक सोच बुरे को बहुत बुरा बना देती है। कुछ लोग हर बात को बहुत ही व्यक्तिगत रूप से ले लेते हैं। कुछ लोगों को कुछ बुरा होने पर अतीत के सभी कटु अनुभव ही याद आते हैं। कुछ लोग कल्पना कर लेते हैं कि लोग उनके बारे में नेगेटिव ही सोच रहे होंगे। कुछ लोग सोच लेते हैं कि भविष्य में भी बुरा ही होगा। ऐसी निराशाजनक सोच के विपरीत कुछ लोगों की स्वाभाविक सोच बहुत पॉजिटिव होती है। फिर ये स्वाभाविक सोच हमारी भावनाओं यानी इमोशंस को पॉजिटिव या नेगेटिव बना सकती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि विचारों की कड़ी ही कुछ देर में एक भावना, इमोशन में परिवर्तित हो जाती है। निरंतर एक किस्म की भावनाएँ फिर हमारी मनोदशा, मूड पर असर करती हैं और फिर लंबे अरसे तक एक ही मनोदशा हमारा स्वभाव यानी टेम्परामेंट रचती हैं और हमारे स्वभाव का हमारी सेहत पर बहुत असर पड़ता है। मान लीजिए आप किसी तनावपूर्ण परिस्थिति का सामना कर रहे हैं, जैसे कि इम्तिहान की तैयारी, नौकरी का इंटरव्यू, बॉस से विवाद, जीवन साथी के साथ असहमति, माता-पिता के साथ बहस, कुछ नया करने में असफलता का डर या किसी सहकर्मी द्वारा आपकी आलोचना। ऐसे में आपकी स्वाभाविक सोच पर निर्भर करता है कि आप उस तनावपूर्ण परिस्थिति को एक चुनौती की तरह लेते हैं, चैलेंज रिस्पॉन्स, या फिर आप उससे भयभीत हो जाते हैं, थ्रेट रिस्पॉन्स। इस स्वाभाविक सोच के अनुसार फिर आपके शरीर में तीन प्रकार की प्रतिक्रियाएँ शुरू हो सकती हैं। शारीरिक प्रतिक्रिया, physiological reaction, भावनात्मक प्रतिक्रिया, emotional reaction और व्यवहारिक प्रतिक्रिया, behavioural reaction. शारीरिक प्रतिक्रिया में तो आपके शरीर में एड्रेनलिन हार्मोन का प्रवाह शुरू हो जाता है और अगर तनाव बना रहा तो कॉर्टिसोल जैसे अन्य ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन्स का प्रवाह भी शुरू हो जाता है। ये हार्मोन्स आपके शरीर को लड़ने या भागने के लिए तैयार करना शुरू कर देते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे पिछले वीडियो में शेर को देख बैल लड़ने या भागने के लिए तैयार हो गया था। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि करोड़ों सालों तक हम मनुष्य जंगलों में विचरते थे, जहाँ कोई भी खतरा अक्सर जान का खतरा ही होता था, और ऐसे में हमारे पास दो ही विकल्प होते थे, या तो लड़ो या भागो। इस कारण आज भी अगर हमें आभास सा भी होता है कि कोई खतरा है तो हमारे शरीर में इन लड़ो या भागो हार्मोन्स का प्रवाह शुरू हो जाता है। हमारा मस्तिष्क तनावपूर्ण परिस्थिति को भी एक खतरे की तरह ही लेता है और लड़ने या भागने वाले हार्मोन्स का प्रवाह शुरू कर देता है।
अब अगर आपकी स्वाभाविक सोच तनाव को एक चुनौती की तरह लेती है तो इन हार्मोन्स का असर जल्द ही खत्म हो जाता है। मगर अगर आपकी स्वाभाविक सोच निराशाजनक या नकारात्मक है तो फिर इन हार्मोन्स का प्रभाव बना रहता है और लड़ने या भागने के लिए शरीर को तैयार करने के लिए दिमाग शरीर को संदेश भेजता है, जैसे सांस तेज कर दो, क्योंकि लड़ने या भागने के लिए शरीर को ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत होगी। दिल की धड़कन बढ़ा दो, क्योंकि लड़ने या भागने के लिए मसल्स की कोशिकाओं को अधिक ऊर्जा की ज़रूरत होगी और ये ऊर्जा ऑक्सीजन और पौष्टिक तत्वों के रूप में मसल्स को कोशिकाओं तक खून ही पहुंचाता है। खून का प्रवाह मसल्स में बढ़ा दो, क्योंकि लड़ने या भागने में ये काम आते हैं। और खून का प्रवाह अन्य ऑर्गन्स में कम कर दो, क्योंकि इनकी लड़ने या भागने में कम या कोई भूमिका नहीं है। यही कारण है कि तनाव की परिस्थिति, जैसे इम्तहान या पब्लिक स्पीकिंग, इनसे पहले मुंह सूख जाता है और फिर पेट में घबराहट सी होती है, बटरफ्लाइज इन द स्टमक. यह इसलिए होता है क्योंकि तनाव वाले हार्मोन्स पाचन प्रक्रिया बंद करनी शुरू कर देते हैं। फिर अगर तनाव भय में परिवर्तित हो जाता है तो पेशाब निकल जाती है या डायरिया हो सकता है, क्योंकि शरीर लड़ने या भागने के लिए इस अनावश्यक वजन को हटा देना चाहता है। अगर कोई व्यक्ति वास्तव में या काल्पनिक रूप में तनावपूर्ण परिस्थिति में आ जाता है, फिर स्वाभाविक निराशाजनक सोच की वजह से इस तनाव को और बढ़ा देता है और ऐसा बहुत बार करता है, तो उसकी सेहत के लिए ये बहुत ही हानिकारक सिद्ध होता है, क्योंकि ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन्स का शरीर में निरंतर प्रवाह, जो कि लड़ने या भागने के लिए शरीर को तैयार करने के लिए सांस फुला देते हैं, दिल की धड़कन बढ़ा देते हैं, पाचन और अन्य शारीरिक प्रक्रियाएं बंद कर देते हैं, इनके कारण ये व्यक्ति हाई ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन, पेट में अल्सर, मोटापा आदि बीमारियों का शिकार हो जाता है। आज हम मनुष्य जंगलों में नहीं रह रहे और हमारा बॉस, अध्यापक या माता-पिता कितने ही खतरनाक क्यों ना हो, मगर जानलेवा नहीं है। तब भी करोड़ों सालों तक जंगलों में रहने के कारण हमें अब तक हर खतरा जान का खतरा ही लगता है और हमारा दिमाग तनावपूर्ण परिस्थिति, जो वास्तविक हो या काल्पनिक, उसको जान का खतरा ही मानकर शरीर को लड़ने या भागने के लिए तैयार करता है। तनाव और नकारात्मक सोच की वजह से जो हमारी शारीरिक, भावनात्मक या व्यवहारिक प्रतिक्रिया है, अगर वो प्रतिकूल है, खासकर हमारी शारीरिक प्रतिक्रिया जो हमारी सेहत के लिए बहुत हानिकारक हो सकती है, तो लाजमी बात है कि हम समझें तनाव से कैसे निपटा जाए। इसे समझते हैं अगले प्रकरण में।